बच्चों, आज हम देखेंगे एनसीईआरटी क्लास सिक्स्थ की हिंदी की पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है वसंत भाग एक, और इस पुस्तक का पांचवा पाठ है aksharon ka mahatv. इस पाठ के लेखक हैं गुणाकर मुले जी। आज हम देखेंगे इस पाठ से संबंधित कुछ अतिरिक्त प्रश्न जिनका अभ्यास करके आप इस पाठ को और भली भांति समझ सकते हैं। तो आइए देखते हैं वो अतिरिक्त प्रश्न कौन-कौन से हैं। पहला है पाठ पर आधारित क्विज या बहुविकल्पीय प्रश्न। दूसरा प्रश्न है पाठ से संबंधित अतिरिक्त प्रश्न। इसमें आपको प्रश्न उत्तर पर आधारित प्रश्न देखने को मिलेंगे। तीसरा है भाषा की बात आधारित व्याकरणिक प्रश्न। पाठ में दिए गए व्याकरण से संबंधित प्रश्नों को इसके अंतर्गत रखा गया है। तो आइए देखते हैं बहुविकल्पीय या क्विज से संबंधित कौन-कौन से प्रश्न इसमें दिए गए हैं। बच्चों, यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। यह एक क्विज आधारित प्रश्न भी है। इसमें जो प्रश्न दिया गया है उसके चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से जो सबसे सही विकल्प है उस पर आपको निशान लगाना है। तो सबसे पहला है, पुस्तकें बनी हैं क कहानियों से, ख कविताओं से, ग अक्षरों से, घ नाटकों से। दूसरा, किस काल में मनुष्य चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त करता था? क ऐतिहासिक काल में, ख प्रागैतिहासिक काल में, ग प्राचीन काल में, घ आधुनिक काल में। तीसरा प्रश्न, अक्षरों की खोज का सिलसिला शुरू हुआ था क 6000 साल पहले, ख 4000 साल पहले, ग 10000 साल पहले, घ 3000 साल पहले। चौथा प्रश्न, मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है क नए देशों की खोज, ख समुद्र के नीचे की खोज, ग जमीन के नीचे की खोज, घ अक्षरों की खोज। पांचवा प्रश्न है, अक्षरों की खोज के बाद मनुष्य को क्या माना जाने लगा? क सभ्य, ख संस्कारी, ग अनपढ़, घ आधुनिक। छठवां प्रश्न, मनुष्य ने जब लिखना शुरू किया तब से क्या आरंभ हुआ? क समाज, ख इतिहास, ग पढ़ाई लिखाई, घ विद्यालय। सातवां प्रश्न, चित्र संकेतों के बाद किस तरह के संकेत अस्तित्व में आए? क भाव संकेत, ख नृत्य संकेत, ग लिखित संकेत, घ उपरोक्त सभी। आठवां प्रश्न, हमारी यह धरती कितने साल पुरानी है? क 10 अरब साल, ख 7 अरब साल, ग छह अरब साल, घ पांच अरब साल। नौवां प्रश्न, करोड़ों वर्ष तक धरती पर किनका राज्य रहा? क राक्षसों का, ख जानवरों और वनस्पतियों का, ग केवल जीव जंतुओं का, घ केवल वनस्पतियों का। दसवां प्रश्न, दस हजार साल पहले आदमी ने क्या बसाना शुरू किया? क शहर, ख बाजार, ग घर, घ गांव। ग्यारहवां प्रश्न, सबसे पहले मनुष्य किससे बने औजार इस्तेमाल करता था? क पत्थर, ख लकड़ी, ग लोहे, घ हड्डी। बारहवां प्रश्न, पत्थरों के बाद मनुष्य ने किससे औजार बनाए? क तांबे और कांसे से, ख लोहे और लकड़ी से, ग तांबे और लोहे से, घ कांसे और लोहे से। तेरहवां प्रश्न, गांव बसाने के बाद मनुष्य क्या काम करने लगा? क घर बनाने लगा, ख औजार बनाने लगा, ग खेती करने लगा, घ कपड़े बुनने लगा। चौदहवां प्रश्न, पुराने जमाने के लोग सोचते थे कि अक्षरों की खोज क ऋषि मुनियों ने की है, ख बंदरों ने की है, ग ईश्वर ने की है, घ परियों ने की है।
पंद्रहवां प्रश्न, Aksharon ka mahatv.
पाठ के लेखक हैं क प्रभाकर मुले, ख गुणाकर मुले, ग दिवाकर मुले, घ सावरकर मुले। तो बच्चों यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न खत्म होते हैं। इसके बाद जो दूसरा प्रश्न है वो है पाठ से संबंधित अतिरिक्त प्रश्न। यहाँ पर आपको दिए गए प्रश्नों के उत्तर खोजकर लिखने होंगे। तो पहला प्रश्न है, अक्षरों की खोज के बारे में पुराने जमाने के लोग क्या सोचा करते थे? दूसरा प्रश्न, पांच अरब साल पहले हमारी धरती कैसी थी? तीसरा प्रश्न, चित्रों के माध्यम से किस प्रकार वस्तुओं और भावों को प्रकट किया जाता था? चौथा प्रश्न, अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज क्यों मानी जाती है? इसके बाद आता है व्याकरण आधारित प्रश्न। इसमें सबसे पहला जो प्रश्न है वो है, दिए गए शब्दों में से उपसर्ग और मूल शब्द अलग करते हुए मूल शब्द का अर्थ लिखिए। यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उन्हें पहले आपको उपसर्ग से अलग करना है और उसके बाद जो आपको मूल शब्द मिलता है उसका अर्थ लिखना है। तो शब्द इस तरह से हैं, क असफल, ख अनुचित, ग अपरिचित, घ अदृश्य, च अनावश्यक, छ अनिच्छा, ज असमर्थ, झ अप्रसन्न। व्याकरणिक प्रश्नों के अंतर्गत जो चौथा प्रश्न है वह आधारित है विशेषण पर। यहाँ पर विशेषण के दो भेदों के बारे में बताया गया है।
पहला है संख्यावाचक विशेषण और दूसरा है परिमाणवाचक विशेषण। तो आइए सबसे पहले हम विशेषण के इन दो भेदों के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। पहला है, जो शब्द संज्ञा की संख्या का बोध करवाते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर पांच आदमी, दो दर्जन केले, दूसरी कक्षा, दुगुना पैसा। यहाँ पर आदमी, केले, कक्षा और पैसा सभी संज्ञा शब्द हैं, लेकिन इनके आगे जो शब्द लगे हुए हैं जो कि इनकी संख्या के बारे में बता रहे हैं, जैसे कि पांच आदमी, दो दर्जन केले, दूसरी कक्षा और दुगुना पैसा। पांच, दो दर्जन, दूसरी और दुगुना जो है वो विशेषता बता रहे हैं इन संज्ञा शब्दों की। तो ये सारे जो संख्यावाचक शब्द हैं वो सभी संख्यावाचक विशेषण कहलाएंगे। दूसरा है, जो शब्द संज्ञा सर्वनाम के माप तौल का बोध कराते हैं उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहा जाता है। जब किसी संज्ञा या सर्वनाम शब्द के नाप तौल की बात होती है तो वहां पर नाप तौल के बारे में जो शब्द लिखा जाता है वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाता है। जैसे कि चार लीटर दूध, दो मीटर कपड़ा, दस किलो गेहूं। यहाँ पर दूध, कपड़ा और गेहूं सभी संज्ञा के शब्द हैं, लेकिन इनके आगे जो इनके परिमाण को बताते हुए शब्द लिखे गए हैं, जैसे कि चार लीटर दूध, दो मीटर कपड़ा, दस किलो गेहूं। तो यहाँ पर चार लीटर, दो मीटर, दस किलो, ये सभी परिमाणवाचक विशेषण कहलाएंगे। तो आइए देखते हैं विशेषण पर आधारित जो प्रश्न है वो किस तरह से हैं। चौथा प्रश्न, रिक्त स्थानों में बॉक्स में दिए गए उचित शब्द चुनकर लिखिए। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं बच्चों, एक बॉक्स के अंदर कुछ शब्द दिए गए हैं और यहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्न दिए गए हैं जिनमें कि रिक्त स्थान भी दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर बॉक्स से चुनकर जो भी सबसे सही शब्द उस वाक्य के लिए होगा वो आपको वहां पर लिखना है। तो पहला है दो क्विंटल डैश, दूसरा है चौथी डैश, तीसरा है पांच फीट डैश, चौथा है तीन डैश खीर, पांचवा है पांच डैश जमीन, छठवां एक डैश दूध, सातवां चार डैश कपड़ा, आठवां दो डैश नमक, नौवां तीन डैश ईंट, दसवां चार डैश आम और ग्यारहवां बीस फीट डैश। तो यहाँ पर सभी जो रिक्त स्थान है वहां पर आपको सही शब्द भरना है। तो आशा है आप सब लेखक गुणाकर मुले जी द्वारा लिखा गया यह पाठ aksharon ka mahatv को पढ़ने और उसका भावार्थ समझने के बाद पाठ से संबंधित दिए गए इन अतिरिक्त प्रश्नों के उत्तर अवश्य लिख सकेंगे। aksharon ka mahatv paath से संबंधित इन प्रश्नों के उत्तर आपको इसी वीडियो के भाग दो में मिल जाएगा। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।